दोस्तों आप लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि सीएससी के द्वारा यहां पर लाइव कर दिया है पीएम किसान का ई केवाईसी होने के लिए लिंक। जी हाँ दोस्तों, सीएससी के द्वारा अब यहाँ पर लाइव कर दिया गया। कैसे करना है और यहाँ पर ये लिंक हमें कहाँ से मिलेगा, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी यहाँ पर ई केवाईसी का हर जगह से प्रॉब्लम आ रहा है। अगर आप नॉर्मल फार्मर कॉर्नर पर जाकर के भी e K Y C without C S C I D का ओ टी पी के थ्रू करते हैं तब पर भी यहाँ पर इनवैलिड ओ टी पी का आ रहा है और एक नो रिकॉर्ड फाउंड का एरर आ रहा था। लेकिन मैंने नो रिकॉर्ड फाउंड का एक एरर का मैंने वीडियो बना करके, सेपरेट वीडियो बना करके मैंने आपको बता दिया है कि वो कैसे सॉर्ट आउट करना है। बट अभी भी एक प्रॉब्लम आ रहा है इनवैलिड ओटीपी का, बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम आ रहा है। बाय the way मेरा पता नहीं कैसे हो गया था, मैं वीडियो बना रहा था उस टाइम कैसे हो गया था खुद मुझे ही नहीं मालूम चल रहा है। मैं बहुत तरह से तरह ट्राई किया, हर चीज़ को मैंने ट्राई करके देखा कि आखिर क्या प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम का समाधान नहीं मिल पा रहा है। तो मैंने सोचा कि ये सर्वर का ही प्रॉब्लम है और कुछ भी नहीं। अब यहाँ पर दोस्तों सेकंड यहाँ पर प्रॉब्लम अब यहाँ पर आता है कि अगर आप सीएससी लॉगिन भी करते हैं, सीएससी लॉगिन करके अपना आईडी और पासवर्ड डाल करके ई केवाईसी करते हैं, वहाँ पर भी आपका प्रॉब्लम कर रहा है। क्या प्रॉब्लम कर रहा है चलिए लाइव देखते हैं और किस लिंक के माध्यम से आपको ये सब सारा चीज़ करना है उसके बारे में भी बता देते हैं। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले आप गूगल पर सर्च कीजिएगा Online Process डॉट कॉम और आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। ध्यान दीजिएगा इसी वेबसाइट पर आना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट वाले में पीएम किसान ई के वाई सी दो हज़ार इक्कीस इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें दोस्तों आपको संपूर्ण जानकारी बताई गई है कि क्या क्या कैसे कैसे करना, पूरा इस वीडियो में इस पोस्ट में आपको बताया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें आना है इंपॉर्टेंट लिंक वाले में, नीचे आना है P PM Kisan e K Y C. अगर आप without without C S C I D का करना चाहते हैं तो क्लिक here पर क्लिक कीजिएगा। आपके पास आधार नंबर और कैप्चा को फिलअप करके सर्च करके आप अपना मोबाइल नंबर डाल करके ओ टी पी के थ्रू कर सकते हैं। बट यहाँ पर ओ टी पी जैसे ही डालिएगा आपका इनवैलिड ओ टी पी आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोगों को करना है सीएससी के द्वारा। सीएससी ई के वाई सी पर हम क्लिक करेंगे, हमसे आईडी और पासवर्ड पूछा जाएगा। आईडी और पासवर्ड को हम लॉगिन कर लेते हैं। आईडी पासवर्ड लॉगिन करने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने सीएससी का जो डैशबोर्ड होगा पीएम किसान का, वो डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पर नजर आएगा। अब यहाँ पर आपको आना है OTP and biometric Aadhaar authentication, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस क्लिक करने के बाद आपके सामने आधार नंबर डालने के लिए ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल लेना है जिन भी किसान का करना है, और सर्च पर आपको क्लिक कर लेना है। आधार नंबर डालने के बाद आपके पास यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, एक मोबाइल नंबर डालने के लिए ऑप्शन आएगा, मोबाइल नंबर को डालना है और यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी पर आपको क्लिक कर लेना है। तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर अपना पीएम किसान में जो होगा वही यहाँ पर डाल लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल करके गेट ओटीपी पर मैं क्लिक कर लेता हूँ।
गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपके सामने ओटीपी आ गया है। अब यहाँ पर आपके रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर आपने दिया था वो मोबाइल पर जो ओटीपी आया उसे आपको फिलअप करके सबमिट ओटीपी पर आपको क्लिक कर लेना है। ओटीपी डालने के बाद अब यहाँ पर कैप्चर फॉर ई केवाईसी का ऑप्शन आ रहा है, जिसके माध्यम से दोस्तों आप यहाँ पर फिंगर लगा करके यहाँ पर अपना ई केवाईसी कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा आपके फिंगरप्रिंट में लाइट जल जाएगा। आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट पर उन किसान का अंगूठा लगाइएगा, अंगुली लगाइएगा, उसके बाद दोस्तों ई केवाईसी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम ये आ रहा है कि अभी यहाँ पर साइट भी एरर करने लगा है, साथ ही साथ यहाँ पर ओटीपी भी नहीं आ पा रहा था। तो आप यहाँ पर वेट कीजिएगा, आपका यहाँ पर कैप्चर ई केवाईसी भी कीजिएगा, आपका यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। यही थी छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा।